दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आपका कोई रिलेटिव या फ्रेंड आपसे बहुत ज़्यादा दूर होता है और आपको उसके फ़ोन में कोई सेटिंग करवानी होती है तो दोस्तों उसको समझाना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
तो ऐसे में दोस्तों मैं एक लाइफ सेविंग फार्मूला लेकर आया हूँ, जिसको यूज़ करने के बाद में दोस्तों आप कहीं भी बैठ के अपने फ्रेंड, फैमिली या दोस्त का फ़ोन एक्सेस करके कोई भी सेटिंग कर सकते हैं, कोई भी चीज़ बहुत ही ईजिली मॉनिटर कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इन दोनों फ़ोन के ऊपर सेम स्क्रीन है और फर्स्ट वाले फ़ोन में मैं जो भी एक्सेस कर रहा हूँ वो सेकंड फ़ोन के अंदर जो मेरा प्राइमरी डिवाइस है उसके अंदर मैं हर एक एक्टिविटी मॉनिटर कर पा रहा हूँ बहुत ही ईजिली। तो ये वाला मेथड दोस्तों बेसिकली सर्विस सेंटर में यूज़ होता है जब कोई अब्रोड होता है या सर्विस सेंटर जाने की स्थिति में नहीं होता है। तो सर्विस सेंटर में जो टेक्नीशियन होता है वो यहाँ पर फ़ोन को रिमोटली एक्सेस करता है पूरी परमिशन लेने के बाद कस्टमर की, और यहाँ पर जो सेटिंग्स रिक्वायर्ड होती हैं वो कर दी जाती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप रियल लाइफ में इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्या-क्या सेटिंग्स करनी है वो हम करने वाले हैं अभी। तो यहाँ पर दोस्तों हम इस वाले डिवाइस के अंदर सिंपली प्ले स्टोर के ऊपर चले जाएंगे और प्ले स्टोर पे जाने के बाद दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है एनी डेस्क रिमोट डेस्कटॉप। इंस्टॉल होने के बाद में दोस्तों आपको इसे सिंपली यहीं से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में दोस्तों नॉक्स लाइसेंस एक्टिवेशन वाली सेटिंग की एक परमिशन देनी है आपको। परमिशन देने के बाद में दोस्तों एक और जो प्लगइन एप्लीकेशन है इसकी वो आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी यहाँ पर। तो फिर दोबारा से आपको जो ये प्लगइन है इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है और बस इसको इंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों आपका जो काम है यहाँ पर वो हो जाता है। तो ये देखिए ये एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल हो गई, यहाँ कोई भी ओपन का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अब आपको ये सेम जो चीज़ है ये आपको सेकेंडरी डिवाइस में करनी पड़ेगी। तो ये जो है ये मेरा प्राइमरी डिवाइस है, इसी फ़ोन के ऊपर हम कंप्लीट मॉनिटरिंग जो है वो साथ वाले फ़ोन की देखने वाले हैं। तो सेम दोस्तों वही प्रोसीजर है यहाँ पर, मैं इसलिए फास्ट फॉरवर्ड पे आपको दिखा रहा हूँ। तो पहले हमने एनी डेस्क की रिमोट डेस्कटॉप एप्लीकेशन को डाउनलोड की, फिर ओपन करने के बाद में दोस्तों हमने यहाँ पर जो भी रिक्वायर्ड परमिशन थी वो दे दी है। यहाँ पर देने के बाद में अगेन दोस्तों हमें जो प्लगइन वाली एप्लीकेशन थी वो इंस्टॉल कर लेनी है। और इंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, दोनों ही फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों जो हमारा सेकेंडरी डिवाइस है जिसको हम मॉनिटर करने वाले हैं, इसके अंदर इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन होने के बाद में दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और टॉप में आपको एक कोड लिखा हुआ मिलेगा। तो सिमिलरली दोस्तों यहाँ पर भी आपको सेम इंटरफेस मिलेगा। अब जिस भी डिवाइस को आप मॉनिटर करने वाले हैं, फॉर एग्जांपल हम इस डिवाइस को मॉनिटर करने वाले हैं, तो इस डिवाइस के ऊपर जो ये कोड दिख रहा है आपको दोस्तों eight five two one seven six seven four five, इस कोड को सिंपली हमने दोस्तों इस वाले फ़ोन के अंदर सेम एप्लीकेशन जो एनी डेस्क की हमने इंस्टॉल की थी उसके अंदर दोस्तों इस ब्लैंक स्पेस पे हमें इस एप्लीकेशन को डाल देना है। बस आपको दोस्तों एप्लीकेशन डालना है और उसके बाद जो दोस्तों मैजिक है वो शुरू होता है। अब आप देखिए दोस्तों जो कंप्लीट एक्सेस है आपको इस फ़ोन का वो मिल चुका है। नॉट इवन एक्सेस दोस्तों, आप इस फ़ोन से इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। फुली आप जो भी चाहें वो कर सकते हैं। इस फ़ोन के अंदर व्हाट्सएप खोल के चैट कर सकते हैं या फिर वो जो भी किसी को कॉल कर रहा है, कुछ भी कर रहा है दोस्तों, वो यहाँ पर आप सारी चीज़ें मॉनिटर कर सकते हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि ये जो video है वो एजुकेशनल पर्पज़ से है।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
समटाइम्स लोग हमारे साथ प्रैंक भी करते हैं कि देख मैंने तेरा फ़ोन हैक कर लिया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों जाने अनजाने में हमने उन्हें अपने फ़ोन का एक्सेस दे दिया होता है, जिससे वो ऐसी एप्लीकेशंस को डाल के हमारे साथ मजाक करते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आप लोग अवेयर रहिए, ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ से है, इसको इलीगल यूज़ बिल्कुल मत करिएगा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। मिलता हूँ दोस्तों बहुत जल्द ऐसी किसी और वीडियो में, तब तक।